Hello guys, welcome back once again. कैसे हो आप सब लोग? बेसिकली uh, आज मैं आपसे डिस्कशन करने आया हूँ। uh, बहुत से स्टूडेंट मुझे यहाँ पर क्वेश्चन कर रहे थे uh, कि सर हमें RTI में एप्लीकेशन करना है, हमें हमारी सजेस्ट चेक कॉपीज़ देखनी है और हमें रिवैल्यूएशन प्रोसेस के लिए भी अप्लाई करना है। So guys, as per the section 7 of RTI right of information act, आप आपकी कॉपी जो भी है, सजेस्टेड आंसर जो भी है मंगवा सकते हैं। उसकी प्रोसेस क्या है, ये प्रोसेस मैं इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूँ। सो गाइज, वीडियो ध्यान से देखना, इसकी जो भी डिटेल्स है आपको आ, मिल जाएंगी। आ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है TELEGRAM CHANNEL की, उसमें आपको जो मैटर मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो भी आपको डिटेल्स एप्लीकेशन देना है इंस्टीट्यूट को, वो डिटेल्स सारे इस लिंक में जो TELEGRAM CHANNEL है वहाँ पर आपको मिल जाएंगी, तो वो आपने जाकर देख लेना है। वर्ड फाइल में भी वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा वो एप्लीकेशन, और पीडीएफ फाइल में भी अवेलेबल हो जाएगा। सो गाइज, बेसिकली प्रोसेस क्या है RTI एप्लीकेशन की, वन बाय वन मैं डिस्कस करता हूँ। पहले तो जी जाइए आप RTI साइट पर, RTI online public authentication application, यहाँ पर जा सकते हैं राइट ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट के साइट पर। यहाँ पर जाने के बाद सबमिट रिक्वेस्ट कर दीजिए। आप सबमिट रिक्वेस्ट करते ही यहाँ पर एक टैब ओपन हो जाएगा। ये टैब में जाकर आप I agree जो भी पॉइंट्स है वो एग्री करना है आपको। अदरवाइज आप डिसएग्री हो, ये पॉइंट नहीं, आप इस पॉइंट से एग्री नहीं हो तो इसको क्या कर सकते हो, कैंसिल कर सकते हो। आ, और उसके बाद आपके पास सेकंड ऑप्शन ये है कि आप अपने आप को साइन इन कर सकते हो, परमानेंटली इस वेबसाइट पर रजिस्टर कर सकते हो। दोनों भी ऑप्शन अवेलेबल है, मगर मैं आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर बता रहा हूँ। फर्स्ट वाले ऑप्शन में आप जाएंगे तो बेटर रहेगा। यहाँ पर जाइए, सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक कर दीजिएगा। सबमिट रिक्वेस्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे, I accept जो भी है वो आपने एक्सेप्ट कर दिया है और रीड जो भी गाइडलाइन रीड कर दी है उसके अकॉर्डिंगली आपने सबमिट किया है। यहाँ पर गाइज आपको पूरी आपके बारे में डिटेल फिलअप करनी है। डिटेल किस तरह से फिलअप करनी है, देखो यहाँ पर आपको सर्च पब्लिक अथॉरिटी कॉलम दिया जाता है। यहाँ पर आपने क्या करना है, सेलेक्ट करना है। हमारा इंस्टीट्यूट जो है, इंस्टीट्यूट कॉर्पोरेट ऑफ मिनिस्ट्री, यानी कि कॉर्पोरेट ऑफ मिनिस्ट्री के अंडर आता है, तो आपने यहाँ पर कॉर्पोरेट मिनिस्ट्री को सेलेक्ट करना है। आ, देखो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को मैंने सेलेक्ट कर दिया। यहाँ पर second select public authority, public authority कौन सी है, पब्लिक अथॉरिटी आपको सेलेक्ट करने के लिए लास्ट में आना है। आ, हमारी जो पब्लिक अथॉरिटी है वो cost and management accountant of India, ये पब्लिक अथॉरिटी है। यहाँ पर आपने आपका नेम, उसके साथ साथ मेल हो फीमेल हो, एड्रेस जो भी है वो आपने डिटेल फिलअप करना है। यहाँ पर मैंने सारा फिलअप कर दिया। ओके, ये फिलअप करने के बाद आप रूरल से हो या अर्बन एरिया से हो, लिटरेट हो या इलिटरेट हो, ये भी आपने यहाँ पर डिस्कस करना है। उसके साथ सिटीजनशिप तो यहाँ पर कवर हो जाएंगी। आप बिलो प्योरिटी लाइन पर होते आते हैं क्या, यस नो, यहाँ पर नो कर दो तो आपको यहाँ पर RTI की फ़ीस जो लगेंगी वो टेन रुपीज़ लगेंगी। टेन रुपीज़ आपको पे करना है।
उसके बाद ये बॉक्स जो दिया है इसमें आपका एप्लीकेशन जो है वो एप्लीकेशन कहाँ पे मिलेगा, सारा एप्लीकेशन ये आपको मिल जाएगा आ, हमारे TELEGRAM CHANNEL पर। इसको ऐसे कॉपी पेस्ट करना है, कॉपी करके इसको क्या करना है, सीधा यहाँ पर आ, पेस्ट करना है। ओके, इसमें सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। बस आपने नाम, कॉन्ट्रैक्ट नंबर, एड्रेस आपने इसमें इस एप्लीकेशन में चेंज करना है और उसके अकॉर्डिंगली आपने एप्लीकेशन करना है। उसके बाद चूज़ फाइल, फाइल में क्या करना है, एक तो आप आपका जो भी मार्कशीट है वो अप्लाई कर सकते हो या आपका एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड हो आपका वो अप्लाई करो। आपके पास एडमिट कार्ड है तो आप उसको अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज आपका जो भी हॉल टिकट है वो अवेलेबल आपके पास है तो उसको आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर सबमिट कर सकते हो। मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि यहाँ पर आप एडमिट कार्ड सबमिट कर दो। उसके बाद आपने मेक पेमेंट करना है और मेक पेमेंट जैसे ही करते हो आप तो उस सिचुएशन में आपका जो भी एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली फाइल हो जाएगा। सर ये डिटेल आपको कितने दिनों में मिल जाएंगी? ये डिटेल जो है आपको विद इन सेवन डेज में मिल जाएंगी। आ, इस एप्लीकेशन में सारी डिटेल गिवन है, इंस्टीट्यूट का जो भी एड्रेस है, जिसको भी हमने एप्लीकेशन किया है उसका सारा डिटेल मैंने गिवन है। बस आपके जो है यहाँ पर क्या करना है आपने, फर्स्ट थिंग आपका नेम वगैरह सब कुछ चेंज करना है, आपका एड्रेस वगैरह आपके करस्पॉन्डेंस वे में आपने वहाँ पर क्या करना है, मेंशन करना है। ये आप कर सकते हो, मुझे पता है। गाइज RTI कॉपीज़ मंगवाने के बाद मुझे शेयर कर दो, हम, मैं और सीए परीक्षित सर आपके जो भी RTI कॉपीज़ आने के बाद वो चेक करेंगे और आपको जो भी सजेशन रहेंगे TELEGRAM CHANNEL पर, व्हाट्सअप ग्रुप में, उसके अकॉर्डिंगली आपको डिस्कशन करते रहेंगे। सो गाइज आज के लिए इतना काफ़ी करते हैं। आई होप आपको ये प्रोसीजर समझ में आई होगी और इसमें आपको कोई भी डाउट रहे, डिफिकल्टी रहे तो मुझे क्वेश्चन कर सकते हो। सो गाइज चलो guys, that's for the day, take care, bye bye. ये एप्लीकेशन कहाँ पे है आपको पता होना चाहिए, ये TELEGRAM CHANNEL पर है, अवेलेबल है, वो मिल जाएगा आपको। सर, चलो guys, take care, bye bye, good night.